नमस्कार दोस्तों, devruchiblog में आपका स्वागत है। तो आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ होली की एक ख़ास रेसिपी, जिसको हम लोग इनरसे भी बोलते हैं या हिस्से भी बोलते हैं। तो ये चावलों से बनाए जाते हैं। तो यहाँ पे मैंने तीन दिन पहले ही चावल भिगो के रख दिए थे, पानी में अच्छे से वॉश करके दो तीन बार, और फिर उनको पानी में एक भगोने में लेके रख दिया था। और डेली सुबह शाम मैं उनका पानी निकालती रहती थी और दूसरा पानी डालती रहती थी, चेंज करती रहती थी मतलब। और उसके बाद हमने क्या किया कि उन चावलों को छान के और कपड़े में एक घंटे के लिए लटका दिया, जिससे कि उसका जो एक्स्ट्रा पानी होगा वो सारा निकल जाए। अब हमें क्या करना है कि अब ये हमें चावल लेने हैं और इसको मिक्सी में पीसना है। तो ये चावल हल्के से गीले से ही हैं गाइस, हमें इसे धूप में नहीं सुखाना है और पीसते जाना है और इसको हमें छलनी से साथ के साथ छानते भी जाना है। तो ये देखिए कुछ इस तरीके से मैंने चावल पीस के और थोड़े-थोड़े से छानती जा रही हूँ। और सबसे जो मेन इम्पोर्टेंट बात होती है इनरसों की, वो होती है जब हम चावल के आटे को छानते हैं तो उसको हाथ से प्रेस करके अच्छे से दबाते हुए जाएं, आटे में बिल्कुल भी हवा न लगने दें। तो उससे नमी जो है वो बरकरार रहती है चावलों की, चावल के आटे की, तो बाइंडिंग होने में अच्छे से आसानी रहती है। तो इसी तरीके से मैं जो है चावलों को थोड़ा-थोड़ा करके पीस लेती हूँ और जो छनने के बाद जो हमारा चावल निकलता है तो उसको साथ-साथ अपने जार में, मिक्सी के जार में डालते जाइए और थोड़े से गीले चावल डालते जाइए, तो उससे आसानी से आपके चावल पिस भी जाते हैं। तो मैं सारे चावल पीस लेती हूँ और ये देखिए गाइस, सारे चावल मेरे पिस चुके हैं। ये करीब डेढ़ किलो चावल थे, तो इनको आधे चावलों का मैं बनाऊंगी और आधे को मैं शाम के टाइम बनाऊंगी, क्योंकि इस वक्त थोड़ा, अ, मेरा ट्यूशन का टाइम भी रहता है गाइस, तो इस वजह से। तो ये देखिए मैंने आधे उसमें से ले लिए हैं और इसमें जो बूरा है वो हमारा हम इतना डालते हैं कि अब ये जितने चावल हैं तो उसका वन थर्ड हमें बूरा ऐड करना होता है उसमें। तो टू पार्ट्स हमारे चावल के हो गए, वन पार्ट हमारा बूरे का हो गया। तो ये जो इनरसे हैं वो मैं बिना खोए वाले बना रही हूँ और इस तरीके से हमें मिलाना है कि थोड़ा सा बूरा लेंगे और थोड़ा सा चावल का आटा, और इस तरीके से हम थोड़ा-थोड़ा इसे मिलाते जाएंगे। तो थोड़ा-थोड़ा इस तरीके से हम मिलाएंगे तो इससे ये होगा कि हल्का-हल्का वो उसमें नमी बरकरार रहेगी, क्योंकि चावल में हमारे में नमी है और जब बूरा उसके साथ में मिलेगा तो आटा अपने आप गूंथता जाएगा। तो इसमें ना तो हमें दूध डालने की ज़रूरत है, ना ही और कोई भी लिक्विड चीज़ डालने की ज़रूरत पड़ेगी। तो ये आटा अपने आप ही इस तरीके से हल्के हल्के आप मिलाते जाइए और ये, उम, आटा जो है सॉफ्ट डो इसका तैयार हो जाएगा।
तो ये जो इनरसे हैं गाइज़, ये मैं बिना खोए वाले बना रही हूँ और जो आधा मैंने उठा के रख दिया था चावल का आटा, उसको मैं खोए वाले बनाऊँगी। तो कुछ इस तरीके से मलने के बाद देखिए ये इस टाइप से हो गया। और अब हमको करना है इसको दोनों हाथों से इस तरीके से हमें इसको थपथपाना है, जिससे कि ये थोड़ा सा इसमें सॉफ्टपन आता जाए, क्योंकि बूरा इसमें मिला हुआ है तो ये बहुत जल्दी सॉफ्ट होता जाता है इस तरीके से करने से। तो ये एक बेस्ट टिप है कि आटे को हल्का सा मलने के बाद आप इस तरीके से इसे थपथपाइए तो अच्छे से मिक्स भी हो जाता है और बहुत अच्छा डो बन के तैयार होता है इसका। तो अब डो बनाने के बाद जो है वो आप छोटी-छोटी लोइयाँ जिस भी साइज़ की खाते हैं, क्योंकि ये तो आप जिस तरह की लोई बनाएंगे तो ये थोड़ा सा उससे उल्टा ही चलता है क्योंकि ये पतला होता है। तो ये देखिए मैं कुछ इस तरीके से छोटी-छोटी बना रही हूँ और ये डालते डालते थोड़ी सी बढ़ जाती हैं गाइस, क्योंकि ये पतला होता जाता है इनरसे का आटा जो है। तो ये देखिए मैंने डालने की शुरुआत कर दी और यहाँ पे जो है वो वीडियो मेरा बेटा शूट कर रहा था, तो अगर कुछ दिक्कत हो तो कोई अगर क्लियर चीज़ नहीं दिखाई दे तो प्लीज़ उस बात के लिए सॉरी, क्योंकि मेरे हाथ नहीं इस वक्त मैं कर पा रही थी और मेरा बेटे ने शूट किया है यहाँ पे। तो ये देखिए कुछ इस तरीके से इनरसे मेरे बन के तैयार हो गए। तो ये वीडियो गाइस आप लोग को कैसी लगी, अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन ज़रूर दबा दीजिएगा, जिससे मेरी वीडियोस की नोटिफिकेशंस आपको मिल सकें। और गाइस मैंने अपने चैनल पर शॉर्ट्स भी डाल दी हैं, तो प्लीज़ आप उन्हें भी चेक कर लीजिए। अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। आज की वीडियो यहीं तक थी। Thank you, bye bye.